स्वागत है आपका आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो यूपीपीसीएल में ए के पदों पर आ रही है बम्पर भर्ती। जेई और TG2 की कब तक आएगी, कब तक जारी होगा विज्ञापन, पदों की संख्या क्या रहने वाली है, ये सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो ए के पदों पर बम्पर भर्ती आ रही है, जो कि मैं अभी आपको दिखाऊंगा। उससे पहले अभी हाल ही में आपको पता है कि कल आ, मीटिंग थी, जितने भी आयोग है उनके अध्यक्षों को आ, बुलाया गया था माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा। तो चलिए पहले उसको देख लेते हैं कि कौन-कौन से आयोगों को बुलाया बुलाया गया था और किनके साथ उनकी बैठक थी। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि ए के पदों पर कितने पदों पर जो भर्ती है वो आ रही है, जेई और TG2 की भर्ती कब तक आ सकती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रिक्त पदों को रिक्त पदों को भरे जाने के संबंध में दिनांक 8 जून 2024 को माननीय मुख्यमंत्री जी के समक्ष प्रस्तुतिकरण विषयक ये विषय था। और कौन-कौन से किन किन को बुलाया गया था, कौन-कौन से अध्यक्ष, कौन-कौन से विभाग के, तो यहाँ पे आप जा देख ही रहे हैं कि अध्यक्ष लोक सेवा आयोग, अध्यक्ष उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, अध्यक्ष Uttar Pradesh power corporation limited विद्युत सेवा आयोग। तो यहाँ पर आप देख रख रहे हैं कि जो UPPCL के अध्यक्ष हैं उनको भी बुलाया गया था। और विषय भी मैंने आपको बताया कि विषय क्या था कि रिक्त पदों को भरे जाने के सापेक्ष। तो इनको जो दिशा निर्देश हैं वो मुख्यमंत्री के द्वारा दिए जा चुके हैं। जितने भी रिक्त पद हैं उनको जल्द से जल्द भरा जाएगा, जो ये जानकारी मिल रही है। तो उसी क्रम में आपके एई का मैं आपको दिखाता हूँ अभी, और उसके बाद आपका जेई और TG2 की भी भर्ती आपको देखने को मिलेगी इस वर्ष। तो इस वर्ष आपको अच्छी खासी भर्तियाँ देखने को मिलने वाली है, क्योंकि इनको दिशा निर्देश बहुत कड़ाई से दिया गया है जितने भी अध्यक्ष हैं, और भर्तियों को बहुत तेज़ी से भी भरने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी आयोग हैं इन सब की बैठक थी। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग, गृह सचिव विभाग, गृह मुख्य सचिव, अपर मुख्य सचिव गृह विभाग, प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा विभाग और प्रमुख सचिव ऊर्जा विभाग, प्रमुख सचिव सहकारिता विभाग, पुलिस महानिदेशक, पुलिस महानिदेशक। तो इस तरीके से जितने भी अध्यक्ष हैं और जो सचिव हैं, पुलिस महानिदेशक, इन सब की जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा बैठक की गई। अब यहाँ पे उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन के अध्यक्ष भी गए थे। तो इस प्रकार से अब जो भर्तियाँ हैं तो UPPCL में भी आपको देखने को मिलने वाली हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ कि रिक्त पदों के चयन हेतु अद्यतन विनियमावली विनियमावली उपलब्ध कराने के संबंध में यहाँ पर जो ए के पद रिक्त हैं उनको भरने के लिए जो है यहाँ पर एक नोटिस है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप जो टोटल पद हैं वो कितने हैं और किस किस में हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सहायक अभियंता प्रशिक्षु वैद्युत एवं यांत्रिक electrical electronics and telecom CSIT के यहाँ पे पदों की संख्या आप कुल देख सकते हैं 225 है। इलेक्ट्रिकल के, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के 32 हैं, CSIT के 28 हैं। और उसके बाद सहायक अभियंता यहाँ पे देख रहे हैं कि जानपद और यहाँ पे टोटल 12। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि टोटल जो ए के ये पद हैं जो रिक्त हैं और श्रेणीवार यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिक्तियाँ हैं। तो ए का जो विज्ञापन है वो आपको देखने को मिलने वाला है बहुत ही जल्द। और अगर हम बात करें कि जेई और TG2 का कब तक आ सकता है, तो अगर बात करें जेई और TG2 की, तो जेई की भर्ती आपको ए के साथ या तो ए के बाद आपको जेई की भर्ती भी देखने को मिलेगी और ये भर्तियाँ आपको नेक्स्ट मंथ से देखने को मिलने वाली हैं। तो ए की भर्ती आपको नेक्स्ट मंथ देखने को मिलने वाली है। उसके बाद जेई की और TG2 की भी इस वर्ष के अंत में उम्मीद है कि जो भर्ती है वो आपको देखने को मिल जाए, क्योंकि जितने भी रिक्त पद हैं उनका विवरण मांगा गया है। तो और ये कड़ाई से आदेश दिया गया है जितने भी अध्यक्ष हैं, तो उसी क्रम में आपको भर्ती देखने को मिलने वाली हैं। तो विज्ञापन के बारे में बता दिया कि ए का विज्ञापन आपका पहले आने वाला है, उसके बाद जेई और फिर TG2 की जो भी रिक्त पद होंगे, क्योंकि अभी हाल ही में TG2 के पद भरे गए हैं, तो जो भी रिक्त पद होंगे उसके बाद जो पद खाली होंगे उस पर आपका जो नई भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। लेकिन ए और जे की भर्ती आपकी इस साल देखने को मिलने वाली है। पदों की संख्या मैंने आपको बता दी है कि क्या रहने वाली है ए की, और जे की भी पद करीब 300 के आसपास आपके जे के भी पद रहने वाले हैं। तो इस तरीके से UPPCL में भी भर्ती आने वाली हैं, क्योंकि इस, इस क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार को पता चल चुका है कि रोज़गार एक बहुत बड़ा मुद्दा है और अभी लोकसभा के चुनाव में यही हुआ है कि युवाओं की, युवाओं का जो वोट है वो बीजेपी पे, बीजेपी में नहीं गया, क्योंकि रोज़गार से जितने भी युवा थे वो काफ़ी परेशान थे, जिस वजह से शासन ने भी अब अपने स्तर से काम शुरू किया है। तो चलिए देख, देखते हैं कि आपका विज्ञापन वो कब तक आता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक कर लीजिएगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।